मैं आपको Azmarda 50 mg Tablet दवा के बारे में कुछ बातें बताऊंगा। मेरे चैनल में आपका बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। Azmarda 50 mg tablet JB chemicals and pharmaceuticals limited द्वारा निर्मित है और इसकी खुदरा कीमत पाँच सौ चौवन रुपये है। यह लंबे समय तक दिल की विफलता वाले रोगियों में दिल की विफलता के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है, जहां दिल कमजोर होता है और फेफड़ों और शरीर के बाकी हिस्सों में पर्याप्त रक्त पंप नहीं कर सकता है। दिल की विफलता का मतलब है कि आपका दिल कमजोर है और आपके फेफड़ों और आपके शरीर के बाकी हिस्सों में पर्याप्त रक्त पंप नहीं कर सकता है। सबसे आम लक्षण है सांस फूलना, थकान और आपके पैरों, टखनों, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन। Azmarda 50 मिलीग्राम टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है जिसका नाम वेलसार्टन और सैक्यूबिट्रिल है। ये दोनों दवाएं रक्तचाप को कम करने के लिए अलग-अलग तरीकों से काम करती हैं। इससे आपके दिल के लिए आपके शरीर में रक्त पंप करना आसान हो जाता है और इसलिए यह दिल की विफलता के लिए एक प्रभावी उपचार है। यह दवा आपके लक्षणों को दूर करने में मदद करेगी, जिससे आप बेहतर और अधिक ऊर्जावान महसूस करेंगे। इस दवा को प्रभावी बनाने में मदद करने के लिए आपको उचित जीवन शैली में परिवर्तन करना चाहिए, जैसे स्वस्थ भोजन करना और सक्रिय रहना। इसे नियमित रूप से लें और बेहतर महसूस होने पर भी इसे लेते रहें। कुछ आम Side Effects में खांसी, चक्कर आना और चक्कर आना शामिल हैं। चक्कर आने के जोखिम को कम करने के लिए बैठने या लेटने की स्थिति से धीरे-धीरे उठने की कोशिश करें। यदि ये या अन्य दुष्प्रभाव गंभीर हैं या समाप्त नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपको इस दवा को लेने के साथ-साथ सक्रिय रहना चाहिए, हल्का चलना, स्ट्रेचिंग करना और एक स्वस्थ, कम सोडियम वाला आहार खाना चाहिए। चक्कर आना महसूस करने की संभावनाओं को कम करने के लिए, यदि आप बैठे हैं या झूठ बोल रहे हैं तो धीरे-धीरे बढ़ें। यह आपके खून में पोटेशियम का स्तर बढ़ सकता है। पोटेशियम की खुराक और पोटेशियम समृद्ध खाद्य पदार्थ जैसे केला और ब्रोकोली लेने से बचें। यदि आपको लीवर या किडनी की बीमारी का इतिहास है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान कराती हैं तो Azmarda 50 मिलीग्राम टैबलेट न लें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।